दोस्तों बात करें तो market में nothing versus apple चल रहा है मलब basically आपको छोड़ा से reference देता हो nothing में अपनी USA के अंदर presence मनाई है लेकिन USA जातना लोग iPhone को use करते है और Android को इतना भाव नहीं देते symbols answer ये कि USA के अंदर iPhone के अंदर आता है iMessage और वहाँ पे लोग iMessage का use communication में करते है और अगर आप एक Android phone लोगे तो आप iMessage का use नहीं कर पाओगे और basically short भाशा में iMessage USA का WhatsApp है जहाँ पे आप group बना सकते हो chat कर सकते हो, video call कर सकते हो कापी सारी चीज़े कर सकते है इंडिया में चीज़ इती popular नहीं है लेकिन फिर भी US वगिरा में दो चीज़ चलती है लेकिन नथिंग वालों ने क्या किया कि क्यों ना अगर हमें Apple से पंगा लेना और Apple को हराना है ना तो Apple को सबसे बड़ा feature है जिसके लिए Apple को लोग use करते है आई मेसेज तो क्यों आप हो हम हपने अंदर लिया और बेसिकली नथिंग ने अपनी नथिंग चैट्स को अनाउंस किया जिसके अदर उन्हें ने पता क्या किया कि यहाँ पे आई मेसेज की कमपेटिबिलेटी अपने mobile phone के अंदर लिया जिसके लिए उन्होंने यहाँ पे पार्टनर्शिप करीए एक Sunbird नाम की कमपनी से जिसके पास अल्रेडी एक अप था लेकिन इसके अंदर यहाँ पे क्या करते है लोग बेसिकली आई मेसेज की कमपेटिबिलेटी आई फोन की बज़ए एक सर्वर फार्म लेते हैं वहाँ पे एक Mac Mini रखते हैं और वहाँ पे Apple ID से लोग इन करते हैं और वो मैसेज भेजता है और वो सारी चीज़े लोग ट्रांसफर करते हैं अपने फोन के अंदर एक चोटे से लूप होन खा मसा इनोने हाप पर लिया था और इस चीज़ को Publicize लोने करा था यह चीज़ यहाँ पे चल रही थी लेकिन यह देखके लग रहा था कि Apple का स्क्यूपर response क्या होगा और अभी कुछ घंटे पहले ही Apple के तरफ से बहुत ही interesting news आती है मतलब क्या हो रहा था कि Apple की बात already EU से चल रही थी जहाँ पे EU ने कहा था कि यहाँ पे Apple को iMessage के अंदर RCS की यानि की Rich Communication Services को डाल ला पड़ेगा यानि की Simple सी भाषा में RCS वो रहता है कि आपने Mobile Phone के अंदर Messaging App है और किसी Android Phone के यूजर से अगर आप बात कर रहे हो तो आप वाँ पे High Quality वीडियो कॉल कर सकते हो इंटरनेट की Service का यूजर करते हुए Messaging App को थोड़े WhatsApp के स्टाइल में भी आप यूजर कर सकते हो ये फीचर आपको Android to Android में तो काम करता है और एक Open Feature है अगर Apple इसे Adopt करना चाहती है तो कर सकती है और Surprisingly Apple Lab इस फीचर को यहाँ पे Adopt कर लिया और Apple का यहाँ पर यह कहना है कि हम इस चीज़ को अपने अंदर लारे है और अगले साल से iPhone के अंदर कोई Compatibility देखने को मिलेगी यानि कि Apple का जो iMessage होगा वो Android की जो Messages होते हैं उनके साथ Compatible होगा यानि कि जहाँ पहले Android यूजर को अगर Apple का iPhone यूजर को कुछ भेजना होता था तो Simple एक SMS को फॉर्म में जाता था लेकिन अब जो Proper Chat और बाकी functionality होगी न वो भी हाँ पर देखने को लेगी हाला कि iMessage के अंदर RCS का सपोर्ट आएगा तो ये देखना है कि सारे फीचर सपोर्ट करेगा कि कुछ फीचर में खा जाएगा और हाँ एक बाब बता देने चाहता हूँ ये जो Decision लिया न इसका Nothing से हाँ पर कोई लेना देना नहीं है Nothing वालों उन्हें बस Spoke किया था अपनी Marketing का Game खिल रहे थे और उन्हें यूरोप के अंदर यहाँ पर बेशना अपने मॉब आईफोन को तो जो उनकी गाइडलेंस से फॉल्लो करने पड़तेंगी और इसी साल इसलिए उन्हें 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 यूएसपी टाइप सी पॉर्ट को डाले याने कि अब आईफोन जो अब Android के रास्ते पे चल पड़ाओ धीरे धीरे Android जैसा बनता हुआ जा रहा है खर आईफोन के बार में बात कर रहा था तो एक और बात पता चलिए जो बहुत जादे इंटरस्टिंग है कि आप लोग को मालूमिं कि आईफोन के अंदर अब शायद आप लोग आने वाले समय में एप्स को साइड लोड कर पाऊगे यारे कि Android में आपको पता है कि अगर कोई अप प्ले स्टोर पर अवालेबल नहीं है तो आप उसकी AP के डाउलोड कर और उसका आप इसली इंस्टॉल कर सकते हो Windows वगरा में भी external software आप बहुत आसानी से डाउलोड कर सकते हो लेकिन iPhone एक ऐसी चीज़ती जहाँ पर साइड लोडिंग अवालेबल नहीं थी हाला कि कुछ तरीके थे जिससे लोग कर लेते थे लेकिन आम तोर पर जो best possible method था आप स्टोर पर जाईए वहाँ चाके डाउलोड की थी है यहाँ तक कि iOS का जो beta code था वहाँ पर आपको manage app distribution देखा गया यह भी एक ऐसी चीज़ थी जो बहुत विमरती कि user के पास power हो और वो अपने साब से जिस app को डालना चाहता है वो डाल सके और Apple का हमेशा से कहना था कि हम user को secure रखना चाहते है और इसलिए हम allow नहीं करते external side loading apps के लिए और इसलिए सिर्फ Apple के app store से लोग डाउलोड कर सकते हैं लेकिन देखा जा तो external store से अगर app डालने का feature अगर Apple देगी और साथी साथ यह भी ensure कर लेगी लोग का experience कर रहा है जारी बहुत से चीज़ होगी यानि कि iPhone जाब अब Android फोन के रास्ते में भड़ चुका है और धीरे धीर आईफोन के अंतर भी वह चीज़ आने वाली है जो Android में काफी सालों से थी अब देखने के इसके बाद Apple के iPhone और Android स्मार्ट फोन के बीच की जो जग रहती हुए आपके कैसी रहती है इसे के साथ है अगर मैं कुछ टेलीकॉम डेलेटेट निउस के बारे में बात करो तो एक बाब बता सकता हो जियो एर फाइबर के बारे में काफी सारे लोग पूछ रहेते कब आएगा शुरू में कुछ चुनिंदा शेरों में अवाइलेबल था आज के समय में जियो एर फाइबर है आपे 115 सिटीज के अंदर अवाइलेबल हो गया है इसके लिए भी इन्होंने जो प्लास निकाले वो भी बहुती कमपैटिटिव और उनकी प्राइसिंग भी जो जियो फाइबर आता है उसके कमपैर रिवल रखी गई है यह जो वाइफाइबर का पूरा सिस्टेम इन्होंने डेवलब की एर फाइबर यहाँ पर अभी सब सिस्ट गीगाहर्ट्स को यूस करेगा तो अगर आपके शेर में नहीं आया तो हो सकता है कि कुछ महीनों के बाद यह लोग यहाँ पर लिया है क्योंकि सिंपल सी बात ही अगर 5G अगर एक जगे आ गया तो एर फाइबर को लहने भी इने जाधा टैनल लगेगा और यह काफी कच्छी चीज़ है इवन एर टैल ने भी अपने एर फाइबर के अंदर चेंज किया है या तक की वोड़ा फून आइडिया ने भी अपना एर फाइबर शोकेस किया था और बी एसनल का भी यहाँ पर तो कुल मिला के बात कीज़े तो टैलीकॉम इंड्रस्ट्री में एर फाइबर एक काफ इंड्रस्टिंग चीज़ आपर होने वाली है और इसी के साथी बात करना चाहूँँगा क्वाल्खॉम स्नैप्टरगन की आप लोग को पता है कि क्वाल्खॉम स्नैप्टरगन इस सेटलेट कनेक्टिविटी वगर इंट्रिड्यूस करी थी आपे हाला कि सेटलेट कनेक्टिविटी के अंदर यह था कि आप इमर्जेंसी SOS मैसेजज को भार भेज सकते थे जैसा iPhone 14 के अंदर यह feature आया था इस feature को Qualcomm लेकर आया लेकिन पिछले 10 महीने पहले इसको अनौंस किया गया था लेकिन 10 महीने के बात इस feature को बंद कर देगा पहली बात mobile phones पे इस implement भी नहीं किया गया और इसके पास zero customers है और शायद इनकी जो partnership नी satellite जिस company से वो भी हाप अब तो कुल मिला के बात की जाए तो अब यह feature अभी के समय में तो देखने को नहीं मिलेगा future में देखते क्या रहता है लिके satellite connectivity वाला जो feature जो बहुत जादा hype किया गया था एक time पे वो यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा at least अभी Qualcomm के smart phones के साथ देखने वाली बात है क future में यह चीज दुबारा से आती हो satellite connectivity वाली smart phones के mainstream जा पाई की नहीं जा पाएंगे यह एक सवाल रह गया यहाँ पर तिम के को देखने की माप समता नेक्स्ट वन में गुडबाए